नमस्कार, स्वागत है आपका एग्वाइन सेंडिया पर मैं हूँ नवीन चोहान आज दो तस्वीरे आपको दिखाएंगे एक तस्वीर है भारत के प्रदान मंतरी नरेंदर मोधी की जैसे ही वो अमेरिका पहुँचे तो शानदार स्वागत हुआ लेकिन दूसरी तरह है परदूसी मुलक पाकिस्तान के प्रदान मंतरी इमरान खान जो अमेरिका जाते हैं तो वहाँ उनका अस्वागत करने के लिए कोई नहीं पहुचता अमेरिका की मीडिया आज अपना कचरा दिखा रही है जब एक देश का राश्टिय अध्यक्ष किसी दूसरे देश में जाता है और वो दूसरा देश दुनिया की सबसे बड़ी ताकत यानि अमेरिका हो तब मीडिया सिर्फ अपने देश को दिखाती है लेकिन आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि इमरान खान अमेरिका में है तो उनकी मीडिया इस वक्त कचरा दिखाती नजर आ रही है यानि यह तस्वीर देखकर आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त कचरा दिखा रही है क्योंकि उसको मीडिया को पता चल चुका है कि उनके प्रदान मंत्री की अमेरिका में जबरदस्त बैस्जती हो गई है क्योंकि वहाँ स्वागत करने के लिए कोई नहीं पहुचा आप सबसे पहले ये तस्वीर देखिए जब पहली बार वो अमेरिका गए थे तो वहाँ पर उन्हें मेट्रो में सफर करना पड़ा था इस बार जब वो एरपोर्ट पर उत्रे तो मेट्रो छोड़कर वही स्वागत की उम्मीदे लगाए बैटे थे लेकिन जैसे ही एरपोर्ट पर उतरते हैं तो सिर्फ पाकिस्तान के लोग वहाँ पर नजर आते हैं कोई अमेरिकन इस तस्वीर में आपको नजर नहीं आता अब मैं इन दो तस्वीरों को आपको दिखाता हूँ जो कंपेरिजन बताएगी कि कि किस तरह से जबरदस्वागत हुआ प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी का जो इधर की साइड आप देख रहे हैं उसमें देखकर आप अंधाजा लगा सकते हैं कि प्रदान मंतरी मोदी जैसे ही एरपोर्ट से उतरे वहाँ पर तमाम अमेरिकन मौजूद थे भारतिय मौजूद थे और उनका जबरदस्वागत हुआ डॉनल्ड ट्रम्प उनके लिए अपना प्रोटोकोल तोड़ कर किस तरह से उनके बराबर में खड़े रहे प्रदान मंतरी मोदी लगबग 20 मिनट तक स्पीच देते रहे और डॉनल्ड प्रम्प खड़े रहे इससे आप समझ सकते हैं कि उन्होंने भारतिय प्रदान मंतरी को कितना सम्मान दिया दूसरी तरफ इमरान खान के तस्वीर देखकर आप ये भी समझ सकते हैं कि किस तरह से वहाँ पर कोई उनका स्वागत करने के लिए मौचूद ही नहीं था लेकिन अब ये जानना भी बेहत जरूरी है कि पाकिस्तान की इतनी बड़ी बेज़दी के बाद वहाँ के लोग क्या कह रहे हैं यानि कि पाकिस्तान के लोग का क्या बयान आया है आये वह आपको दिखाते हैं कि किस तरह से सोशल मीडिया पर अपने प्रदानमंत्री की जबरदस बेज़दी पाकिस्तान खुद कर रहा है आये ये तस्मीर देखिए रजबियान ने लिखा है एक उधार के विमान में कितनी शर्म की बात है एक ट्वीटर यूजर है फारूप जिनोंने लिखा है सिलेक्टिट पीम के स्वावत के लिए हवाई अड़े पर एक भी अमेरिकी अधिकारी नहीं पहुँचा अगला ट्वीट देखी मलिक है जो लिखते है इसको रिसीव करने कोई अमेरिकन डिपलोमेट नहीं आया ये सब तो पाकिस्तानी नजर आ रही है तो आपने देखा किस तरह से बेज़ज़ती हुई खुद पाकिस्तान के लोगों को पता है कि उनके राष्ट्य अध्यक्ष उनके प्रदान मंतरी की बेज़ज़ती हो चुकी है लेकिन समझा जा सकता है कि मीडिया जो हमेशा जूट का प्रपोगेंडा चलाती रही है वो इस बाद जूट क्या सच क्या कुछ नहीं दिखा पाई क्योंकि उनको पता है कि उनके पीएम की बेज़ज़ती हो गई इसलिए उनके टीवी चैनल्स पर अधिकतर तोर पर इस वक्त कूड़ा चल रहा है कचरे का धेर दिखाय जा रहा है कराची में वह सड़कों पर फड़ा कूड़ा लगातार तस्वीरों के जरिये लोगों तक पहुचा है जा रहा है और इससे समझाता है कि पाकिस्तान ने मान लिया कि अब उसकी बेज़ज़ती हर कोने पर हर जगा पर हर सड़क पर इसी तरीके से होगी तो आप इस वीडियो को शेयर जरू कीजिए और लगातार इसी तरह के मुद्धे आपके लिए लेकर आते रहेंगे इस वीडियो को शेयर जरू कीजिए और Headwines India के साथ लगातार चुड़े रहिए नमस्कार